फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे डिज़ाइनर blouse और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर 32 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने लाइनिंग फैब्रिक लिया है 80 सेंटीमीटर, सॉटन फैब्रिक 80 सेंटीमीटर लिया है और यहाँ पर मैंने नेट फैब्रिक लिया है 80 सेंटीमीटर। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो blouse जो है उसकी टोटल लेंथ है 13.5 इंच, 1 इंच इसमें प्लस करना है तो 14.5 इंच लेना है। शोल्डर लेना है हमें 5 इंच, आर्मोल लेने हैं 5.5 इंच। इसे हम स्लीवलेस रखेंगे और इसकी जो हुक है वो हम साइड में रखेंगे। देखिए यहाँ पे चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, 32 का फोर्थ पार्ट होगा 8 इंच, 2 इंच लेना है मार्जिन के लिए। वेस्ट है इसकी 26, इसका फोर्थ पार्ट लेंगे 6.5 इंच और 2 इंच मार्जिन के लिए, 1 इंच टक्स के लिए लिया है। 1 इंच से आर्मोल की साइड गोलाई देनी है। अब देखिए यहाँ पर हमें नेक की मार्किंग करनी है। तो नेक को हमें लेंथ में लेना है 5.5 इंच, आप अपने अकॉर्डिंग से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर 5.5 इंच ली है नेक की जो लेंथ है वो, और नेक को विड्थ में हमने यहाँ पर 3.5 इंच लिया है। यहाँ पर अपनी लाइन ड्रॉ कर लेनी है स्ट्रेट में और यहाँ पर मैंने राउंड शेप दिया है इस तरीके से। यहाँ से हमें साइड से हाफ इंच पर मार्किंग करनी है, जैसे लेंथ में हमने 3 इंच पर मार्किंग करते हुए साइड से हाफ इंच पर मार्किंग करते हुए यहाँ पे हमने आर्मोल के साइड शेप दे दिया है। इसे हमें कट कर लेना है। तो ये हमने बैक पार्ट की मार्किंग करी है और इसी को रखते हुए हमें फ्रंट पार्ट की मार्किंग करनी है। और देखिए जो बैक पार्ट होता है उसमें हमें 2 इंच एक्स्ट्रा लेना होता है और जो फ्रंट में हम कट करते हैं उसमें हम 2.5 इंच एक्स्ट्रा लेते हैं। तो इसको इस तरीके से एज it is रखते हुए इसकी कटिंग करेंगे और जहाँ से हम फिटिंग लगाते हैं वहाँ से हमें ऊपर की साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लेना है और नीचे की साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। तो 1 इंच हम एक्स्ट्रा लेते हैं टक्स के लिए, तो यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा ले लिया है। तो ये देखिए फ्रंट और बैक पार्ट की मार्किंग करते हुए कटिंग कर ली है और फ्रंट पार्ट पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से हमें 3.5 इंच पर मार्किंग करनी है। टक्स पॉइंट है इसका वो है 10 इंच, तो हमें नीचे के साइड से यहाँ पे 4 इंच पर मार्किंग कर लेनी है टक्स को निकालने के लिए और यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट का शेप दे देना है। दोनों ही साइड से हाफ हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे और लेंथ में हमें 2 इंच पर मार्किंग करनी है और यहाँ पे हमें शेप दे देना है। कट कर लेना है इसे।
और इसे अब हम सॉटन फैब्रिक पर कट करेंगे। तो देखिए सॉटन फैब्रिक पर कट कर लिया हमने इसे। और अब जो नेट फैब्रिक पर हम ऊपर जो जैकेट बनाएंगे वो हम यहाँ पर इसे कट करेंगे। तो फोर फोल्ड फैब्रिक ले लिया मैंने फ्रंट और बैक के लिए। और देखिए इसकी जो टोटल लेंथ रखनी है वो हम रखेंगे 15 इंच, 1 इंच मार्जिन का ले लेना है, 16 इंच ले रहे हैं। यहाँ पर हमें शोल्डर का हाफ लेना है, तो शोल्डर है हमारा 13 इंच, तो उसका हाफ लेंगे 6.5 इंच। तो देखिए 6.5 इंच पर मार्किंग की। आर्मोल ले लेना है हमें 6 इंच। यहाँ पे हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो 32 का फोर्थ पार्ट होगा 8 इंच और 2 इंच इसमें मैं मार्जिन के लिए रखूँगी। और देखिए नीचे के साइड से वेस्ट है हमारी 28, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे 7 इंच और 2 इंच मार्जिन का ले लेना है। दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पे शेप दे देना है। 1 इंच से आर्मोल के साइड गोलाई देनी है। तो देखिए गोलाई हमने यहाँ पर दे दी है इसकी। और यहाँ पर अब इसे हमें कट कर लेना है। देखिए हाफ इंच हमने शोल्डर को डाउन कर लिया है यहाँ पर और इस तरीके से हमने इसे कट किया है। अब देखिए स्लीव्स कट करने के लिए हमें आर्म होल को मेज़र कर लेना है। तो पहले हम यहाँ फ्रंट जो पार्ट है उसका हम आर्म होल कट करेंगे। हाफ इंच जो हम एक्स्ट्रा कट करते हैं गोलाई के लिए फ्रंट में, तो ये हमने फ्रंट के लिए इसे कट कर लिया है। और अब जो बैक आर्म होल है उसे हमें मेज़र करना है। हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ देना है ऊपर के साइड पर। और ये जो पूरा आर्म होल आ रहा है वो हमारा 8.5 इंच आ रहा है। तो देखिए 8.5 इंच इसमें आ रहा है। जो स्लीव्स है उसकी टोटल लेंथ 5 इंच रखनी है, 1 इंच इसमें प्लस किया है मार्जिन का। यहाँ से 8.5 इंच लिया, 2.5 इंच पर स्लीव्स को डाउन करना है और शेप देना है। स्लीव्स राउंड है हमारा यहाँ पर 10 इंच और 2 इंच मार्जिन करेंगे। तो यहाँ पर हमने टोटल इसे 7 इंच ले लिया है, कट कर लिया है इसे। और अब देखिए यहाँ पर हम इसे स्टिच करेंगे। तो इस पार्ट को हमें स्टिच करना है, तो मैन फैब्रिक हमें रॉन्ग साइड पर रखना है। उसके ऊपर हम लाइनिंग को रखते हुए इसे चारों साइड से स्टिच करेंगे। पिनअप कर लेना है हमें इसमें, क्योंकि ये सॉटन फैब्रिक है। तो देखिए इसे हमने स्टिच किया, इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है और यहाँ पर हमें दूसरा पार्ट भी स्टिच कर लेना है। तो देखिए दोनों ही पार्ट स्टिच कर लिए हैं। और ये जो फ्रंट पार्ट का नेक है पेपर पेस्टिंग लेना है और नेक की हमें यहाँ पर एज इट इज़ मार्किंग करनी है। तो इस तरीके से चौक की हेल्प से हमें एज इट इज़ मार्किंग कर लेना है और इसे कट करना है।
साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए इसे कट करेंगे और ये जो पेपर पेस्टिंग है उसे नेक पर हमें पेस्ट कर लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पर इसे पेस्ट कर लिया है और जो मेन फैब्रिक है उसे हमें राइट साइड पर रखना है। ये देखिए इस तरीके से राइट साइड पर रखेंगे, उसके ऊपर हमें लाइनिंग फैब्रिक को रखते हुए नेक को अच्छे से स्टिच कर लेना है और यहाँ पर हमें कट लगा लेना है एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करते हुए। ये देखिए इस तरीके से पलट देना है इस पर। तो देखिए इसे हमने पलट दिया, साइड से इसे स्टिच भी कर लिया है। अब जो प्रिंसेस कट के पार्ट थे वो हमें यहाँ पर स्टिच कर लेना है। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। दोनों ही पार्ट स्टिच कर लिए हैं और नीचे के साइड इसमें पट्टी लगाएंगे। तो पट्टी की विड्थ हमने यहाँ पर 1.5 इंच रखी है और एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से कर लेना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए हमने इस पार्ट को स्टिच कर लिया है। और अब देखिए यहाँ पर हमें ये पट्टियाँ ले लेनी है। यहाँ से हमने इसको विड्थ में 1.5 इंच लिया है और लेंथ में मैंने इसे 8 इंच लिया है। तो ये जो हम स्ट्रिप लगाएंगे इसमें तो इस तरीके से फोल्ड करना है और इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हमें कट कर लेना है। और देखिए साइड से इस तरीके से स्टिच कर लेना है इसे पलटने के लिए और किसी भी टूल से हमें इसे पलट लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पर 8 इंच लिया है इसे। जो हमने नेक कट किया था वो हमने 3 इंच पर किया था, तो फ्रंट का 3, बैक का 3, 6 इंच और 1 1 इंच हमने इसमें एक्स्ट्रा लिया है। तो 8 इंच लिया है, दो स्ट्रिप बना ली है हमने इस तरीके से। इसे हमें यहाँ पर इस तरीके से स्टिच कर लेना है। और देखिए जो आयरन करेंगे तो सेंटर पर से जो उसका जॉइंट है वो हम रखेंगे सेंटर पर। क्रॉस में हमें पट्टी कट करनी है, फोल्ड करते हुए हमें इस तरीके से इस पर लगाना है। हाफ इंच हमें आर्मोल की साइड गोलाई दे देनी है और अब इसे जो हमारी पट्टी है उसे हमें लगाना है। पूरे ही आर्मोल पर हमें कट लगा लेना है। और देखिए इसको अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से कर लेना है और एक स्टिच हम इस तरीके से करते हुए करेंगे।
दूसरा जो शोल्डर है वो भी हमें इसी तरीके से स्टिच करना है। तो देखिए दोनों ही शोल्डर स्टिच कर लिए हैं। ये हमारा बैक पार्ट है, बैक पार्ट का जो नेक है उसे भी हमने पेस्ट कर लिया है कट कर कर। और जो मेन फैब्रिक है उसे राइट साइड पर रखेंगे, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए नेक को और आर्म होल को स्टिच कर लेना है। ये देखिए तो इस तरीके से आर्म होल को स्टिच कर लिया है। इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है और पूरे ही नेक पर और आर्म होल पर हमें कट लगा लेना है। तो देखिए कट लगा लेना है इस तरीके से। अब देखिए जो स्ट्रिप है इसको हमें अंदर पर डालना है और स्टिच करना है इसे। ये देखिए इस तरीके से अंदर डालते हुए इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए तो स्ट्रिप हमारे यहाँ पर जॉइंट हो गई है। दूसरी स्ट्रिप भी हमें इसी तरीके से लगा लेनी है। दोनों स्ट्रिप हमने यहाँ पर लगा ली है और देखिए बैक को भी हमने स्टिच कर लिया है और बैक में हमें टक्स लगा लेना है। टक्स की लेंथ फोर इंच रखी है मैंने। दूसरा टक्स भी लगा लेना है और नीचे के साइड हमें पट्टी लगानी है जैसे कि हमने फ्रंट में लगाई थी। तो देखिए पट्टी को भी हमने नीचे के साइड लगा लिया है और अब यहाँ पर हमें फिटिंग लगानी है। तो देखिए जहाँ पर हमें हुक आई की पट्टी लगानी है, हुक लगाना है, उस साइड हमें यहाँ पर स्टिच नहीं करना है, सिर्फ हम यहाँ पर वन साइड पर ही स्टिच करेंगे। तो देखिए बराबर करते हुए हमने यहाँ पर इसे स्टिच कर लिया है साइड से और blouse को उल्टा करते हुए साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए हम इसे स्टिच करेंगे। और देखिए वन साइड से हमने इसे ओपन ही रखना है। और अब यहाँ पर हम फिटिंग लगाएंगे। तो ये हमारा सेंटर है, सेंटर पर हमें चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। फोर्थ पार्ट है हमारा एट इंच और यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट ले लेना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। और दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पे शेप देना है। यहाँ से हमें थ्री इंच पर मार्किंग करनी है। यहाँ पे इस साइड हम हुक की पट्टी लगाएंगे, हुक और आई लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने जहाँ तक मार्किंग की है हमें वहीं तक इसे स्टिच कर लेना है।
इसे हमने स्टिच कर लिया है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर लेना है इस तरीके से। और अब देखिए यहाँ पर हमें इस तरीके से फोल्ड करेंगे, जिसे हम नॉर्मल कुर्ती में चौक बनाते हैं इसे हम वैसे ही हमें इसे स्टिच करना है यहाँ से। और दूसरे साइड हमें इसमें फिटिंग लगा लेनी है। ये देखिए तो हमने इसे स्टिच कर लिया इस तरीके से। और अभी यहाँ पे हमें देखिए एक पट्टी लेनी है, तो मैंने जो शॉर्टन फैब्रिक है उसके साथ लाइनिंग भी स्टिच कर लिया है। उस तरीके से फोल्ड करना है और इसे स्टिच कर लेना है। इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया और इसे अब हमें बैक साइड पर लगाते हुए स्टिच करना है। तो देखिए बैक साइड पर हमें इस तरीके से लगा लेना है इसे। ये देखिए तो इसे हमने स्टिच कर लिया यहाँ पर। ये देखिए बराबर में आ गई है हमारी stitching. अब देखिए ये जो जैकेट है ऊपर की वो हम यहाँ पे स्टिच करेंगे। नेक उसका 2.5 इंच हमने नेक की विड्थ ली है और लेंथ भी हमने यहाँ पे 2.5 इंच ली है। राउंड शेप देना है, उसमें हमें कॉलर लगानी है, तो हमें यहाँ पे छोटा ही नेक कट करना है, बड़ा नेक हम नहीं कट करेंगे। और ये हमारा फ्रंट पार्ट है, सेंटर से इसे कट कर लेना है, सेंटर से ये ओपन रहेगा। तो देखिए ये दो पीस हो गए यहाँ पर। और बैक पार्ट जो है उसकी भी हमें यहाँ पे नेक कट कर लेना है। नेक की विड्थ 2.5 इंच लेना है और नेक की लेंथ हमें 1 इंच लेनी है। थोड़ा सा राउंड शेप देते हुए इसे कट करना है। तो देखिए इसको कट कर लिया है। और अब ये हमने यहाँ पे एक पट्टी ली है, ये हमें फ्रंट में लगानी है। तो इसकी जो विड्थ है वो 1.5 इंच ली है मैंने और नीचे की साइड रखते हुए इसे लगाना है। फोल्ड करेंगे और इसे स्टिच करेंगे। इसी तरीके से दूसरे साइड भी हमें ये लगा लेना है जहाँ से हमने नेक को कट किया है।
तो देखिए दोनों ही साइड हमने इसे लगा लिया है और अब यहाँ पर हमें शोल्डर को स्टिच करना है। तो पहले हम बैक पार्ट को रखेंगे राइट साइड पर, उसके ऊपर फ्रंट पार्ट को रखते हुए नेक को स्टिच कर लेना है शोल्डर को। दूसरा शोल्डर भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। देखिए शोल्डर को स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हमें कॉलर लगाने के लिए नेक को मेज़र कर लेना है कि जो नेक है हमारा वो कितना आ रहा है। तो देखिए ये आ रहा है हमारा 7.5 इंच, यानी टोटल जो 15 इंच की हमें बनानी है तो 15 इंच का हाफ ले लेना है 7.5 इंच। यहाँ से हमें 2.75 इंच पर मार्किंग करनी है और यहाँ से हमें 3 इंच पर मार्किंग करनी है। और देखिए दोनों मार्किंग को इस तरह से मिला देना है और लाइन ड्रॉ करनी है। और यहाँ से हमने 3 इंच पर जो मार्किंग की थी उसे हमें थोड़ा सा तिरछा लेते हुए मार्किंग करनी है, कट कर लेना है और इसे हम सॉटन फैब्रिक पर कट पेस्ट करेंगे। तो देखिए पेस्ट हमने इस तरीके से कर लिया और ये हमने रॉन्ग साइड पर पेस्ट किया है। इसे फोल्ड करना है और स्टिच कर लेना है। और देखिए हमने इसको एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है इसका उसे कट कर लेना है और एक और हमें यहाँ पर सॉटन फैब्रिक लेना है। इसको हमने राइट साइड पर रखा है, उसके ऊपर कॉलर को इस तरीके से रखेंगे और पेपर पेस्टिंग के साइड से इसे स्टिच करेंगे। ध्यान रहे जो हम stitching कर रहे हैं वो हमारी पेपर पेस्टिंग के ऊपर नहीं आना चाहिए, उसके साइड में आनी चाहिए। और देखिए इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर लेना है। यहाँ से हमें हाफ इंच लेना है सिर्फ stitching के लिए, बाकी जो एक्स्ट्रा उसे कट करना है। और ये जो कॉर्नर है वहाँ पर हमें कट लगा लेना है और इसे पलट लेना है। इसके कॉर्नर अच्छे से निकाल लेने हैं हमें। अब देखिए यहाँ पर हम कॉलर लगाएंगे तो जो कॉलर है उसे हमें रॉन्ग साइड पर रखते हुए स्टिच करना है इस तरीके से। तो हम इसे रॉन्ग साइड पर लगाना स्टार्ट कर रहे हैं और इस तरीके से पूरे नेक पर हमें ये कॉलर को लगा लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने इसे स्टिच कर लिया है। अब देखिए यहाँ से हमें एक स्टिच और कर लेना है।
जो हमने स्टिच किया है उस फैब्रिक को अंदर के साइड रखना है और स्टिच कर लेना है। तो देखिए कॉलर को स्टिच कर लिया हमने यहाँ पर और इस तरीके से इसे फोल्ड करते हुए आयरन कर लेना है। देखिए तो जो कॉलर है वो इस तरीके से आ जाएगी। और यहाँ पर देखिए एक हमने पट्टी ली है, इसको हमें स्लीव्स में लगाना है, तो इसको हमने रॉन्ग साइड पर रखा है। और जो पट्टी लगाई है एक स्टिच उसके ऊपर से करेंगे और इसे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। ये देखिए, यानी कि हमारी जो पट्टी है वो बाहर की साइड निकल गई है और यहाँ पर हमने इसे पाइपिंग टाइप का इसे बना लिया है। दूसरी स्लीव्स पर भी इसी तरीके से हमें लगा लेना है। तो देखिए दोनों ही स्लीव्स में हमने इसे लगा लिया है और अब यहाँ पर हम स्लीव्स को स्टिच करेंगे। तो देखिए सेंटर पर इस तरीके से रखना है और इसे स्टिच करना है। दूसरे साइड से भी स्टिच कर लेंगे इसी तरीके से। दूसरी स्लीव्स भी स्टिच कर लेना है और देखिए दोनों स्लीव स्टिच कर ली है। अब साइड में हमें फिटिंग लगानी है। चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग कर लेनी है और नीचे की साइड भी हम वेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करेंगे। और यहाँ पे हमें स्लीव्स राउंड ले लेना है टेन इंच और मार्किंग करते हुए तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पे फिटिंग लगानी है। और साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसे हमें कट कर लेना है। और देखिए नीचे के साइड से इसे फोल्ड करेंगे।
तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया। तो हमारा ये डिज़ाइनर blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.